हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप से चलिए आज हम बनाते हैं बहुत ही स्पेशल यूपी के डिश जिसे फराय के नाम ज़र भी जानते हैं और बहुत से लोग इसे पंगोजा वग्यारा भी कहते हैं और यह बनाने में बहुत ही इजी है बहुत टेस्टी रेसिपी है तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैंने यह चने की दाल ली थी एक बड़ी का टोरी के बराबर जसे बिगा दिया था छे-साथ घंते लिए और यह अच्छे से पूल गई 한nant wn Minya और उसके साथ मली ए मैंने दस बारा लै सुनकी कलिया और चार-पांवा यह थ == ती प्लेट में टमाटर बगैरा रख़ा यामें सब्रrob法 यह पीछ लिए, इसे ब्राइब पानेया यह कई चैपनेयों मैंने पीछ लिए विरोट ऊंद आत्यासे यह कि बीटो विद भीक एपके के साथ जलिए इसे त्यार करते हैं आप इसमें नमोंग करेंगे तॐर्ड थोड़ी सी थोड़ी पवाउडर धाए ठक नहीं होती है और थोड़ा सा जीरा आधा चमज और इन सब को मिक्स कर लेंगे अच्छे से यह हमारी स्टफिंग होगी जिसे हम भरेंगे आटे और यह खाने में बहुत टेस्टी लगती है बहुत जल्दी बन जाती है इसे मिक्स कर लिया है और यह जब पीसी है तो जाता गीला मत करेंगा इसे ड्राई ही रखिएगा मुश्कल समयने तीन-चार चमज बराबर पानी पस टाला होगा और यह आटा है नॉर्मल रोटी वाला इसके ह Blade Points करेंगे तो इसकी नॉर्मल रोटी कि उसके बढ़ी जैसे만 पी देंगे समझल सेई तो एक जाहों है 13 ने कर्टेंगे तोड़ा थिकनेस में बनाना है, यह हमने लोइयां काट लें, मैं बनाके दिखाती हूँ आपको, यह एक लोई लिए, यह देखे, यूँखहाता लगाके इसे बेल लेंगे, यह देखे, इतनी बड़ी-बड़ी लोइया लेंगे, और पूरी छो होती, पूड़ी के साइज का हम इसे बैल लेंगे इस थोड़ा सा मोटा ही रहेंगे आघ कैसे इतना मोटा में इसको बैलना है कि इस संप्ड में अब इसमें हमने कीैना दाल कि ओल आडल की इसको हम बहर दें गें चमश wishक के बराबामें भरती हुआ तोड़ा सोगर डालूंगी बस अब इसे जो है ना जैसे हम गुजिया बनाते हैं ना खोलियों में उस तरह से इसे पैक करते हैं चारो तरफ से दबाके और एक मतलब जब बनाएंगे ना इसमें बहुत जादा मत भरिएगा इतना बरिएगा कि इसली जो है ना यह बंद हो जा तरह से हम बना लेंगे बाकी सारी भी यह मैंने बना लिया है और अब इसे हम बॉयल करेंगे और इसे आप नाश्टे में खाईए यह लंच में डिनर में बहुत टेस्टी लगता है बहुत इसली बन भी जाता है तो चलिए इसे बॉयल करने के लिए तब तक रख देते हैं इक यूकर चडहाती है मैंने gas में इसमें पाणी दालेंगे यह ढांकी दो छुक नदेंगे और पर इसमें डाला के और नहींगे में चिपके कानी उचली जब होगा तो सारी इसमें ढाल देंगे और इसको सारा डाल के हम verkого कर दो सीड़ीर बस लगाएंगे दो से जाधा नहीं लगाना है दो सीड़ीर में यह आराम सी पक जाएगा और दो सीड़ी पक जाएगा उसके बाद जब ठेशर निकल जाएगा यह तब हम इसे खोल के देखते हैं ठीश जब यह इसका प्रैशन निकलग है यह यहई राम से और इसको हम ने निकाल लिए और निकाल लिए तो इसका बड़े बर्तन में निकाल लीजिएगा थोड़ा ठंडा हो जाए पानी बचेगा आपवी फैक दीजिएगा आपनी catching अुज अब डिए तो आम हम इसको completed सिंप में काट लेंगे इसको मैं काट जहेँ, पीसेज में, आपको दिखाती है véels अब अपने छाइस के इसा प्तले मोटे जैफेजो अच्छोंपर से की?! यह जो तो नदफ के सम आधुनदी जहाते हैं थोड़ा सा क्रिस्पी पन जो है ना इसमें आ जाता है और खाने बहुत डेस्टी लगता है यह देखें इतने बड़े-बड़े पीसे मैंने काटे हैं अच्छे से अंदा से पग भी गए है दो सीटी मैंने लगाई थी यह देखें यह दाल बेकुट पग गई है अच्छे से क कोई कच्छा पन नहीं है इसमें थिके और जैसे आप चाहें वैसे काट सकते हैं तो मैं तो इस इतने लैंध में काट रहें हुँए इतने व्रत में तो बाकी ज इतना अपर शाद लेती हूं छाया और इस फ्राइश से फ्राई करते हैं एक बार में बहुत जादा जब फ्र तो ठोड़े दोड़े कर सकते हैं , छोटा बर दर ले रहा हूं ,這些 पर इतने काट लिया है , कडाई जड़ा देती हूं पर इसमें डालेंगे मैं रिफाइंड ओयल यूज कर रही हूं आप चाहें तो इसमें तड़का भी दे सकते हैं जीरे और राइका पर मैं नहीं दे रहीं क्योंकि मुझे यह ऐसे नॉमल इच्छ लगते हैं और इसको डाल के इसमें फ्राइ करेंगे तीन से चार मिनट में इस करेंगे तीन से चार मिनट में जब इसका कलर जो है ना थोड़ा सा गोल्डन चड़ने लगेगा और थोड़ा सा डार्क वाला जो होगा ना जिसे कि अच्छे से भून जाता है थोड़ा सा रेडिश पर तब तक हम इसे पूनेंगे यह देखे यह थोड़ा-थोड़ा होने दिए देखे इस तरह से जब होने लगेगा न तब थोड़ा से क्रिस्पी पन पर आएगा और तब खानें बहुत जादा डेस्टी लगने वाला है तो आप इसे किसी बीवग्ड खाईये बहुत जादा डेस्टी लगता है मेरे गर में तो सब बहुत पसंद करते हैं और करते हैं यह आपके लिए रेडी है इस पाइसी हरी चटनी के साथ और क्रिस्पी हमारे फरे जो कि बहुत टेस्टी लग रहे हैं मेरे तो मुझ में पानी आ रहा है अब आप पी जल्दी से ट्राइ करिए और मुझे कॉमेंट करके बताइए कि आप कैसी लगी रेसिपी और अगर आप चैनल पर नए तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो देखा आपने कितनी आसानी से कितनी अच्छे से बन गया है और बहुत टेस्टी लगता है और अगर आप इसका टेस्ट और बढ़ाना चाहते हैं इसके साथ गर्म गर्म चाय और अत्रत पाली ले लीजिएगा क्या फ्लेवर आता है ना माइंड ब्लोइंग